दोस्तों नमस्कार। आजकल एक बार फिर एक फ़िल्म को लेके समाज में काफ़ी विवाद है। adipurush जैसी फ़िल्में अगर समाज में आती हैं तो इसका मतलब ये है कि जो सिस्टम काम कर रहे हैं हिंदुस्तान में इस तरह की फ़िल्मों को इवेल्युएट करने में, उसमें कहीं ना कहीं खामी है। किस तरह से तथ्यों को तोड़ा मरोड़ा जाता है, किस तरह से धार्मिक भावना के साथ खिलवाड़ की जाती है, क्या अगर हमारे censor Board के मेंबर्स को ये भी नहीं पता तो वो बैठ के वहाँ कर क्या रहे हैं? दोस्तों, इस आदि फ़िल्म के जब विवाद शुरू हुआ तो मैंने censor Board के कॉम्पोजिशन को स्टडी किया। 10 प्लस एक, दस मेंबर और एक चेयरमैन, 11 लोगों का ये एक बोर्ड है। एक आदमी को छोड़ के सब के सब इस फ़िल्म इंडस्ट्री से अपनी रोजगारी का इंतज़ाम करते हैं। इसमें सीधा सीधा कंफ्लिक्ट ऑफ़ इंटरेस्ट है। इसका मतलब यह है कि किसी भी तरह का प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, एक्टर अगर कोई काम करता है और अगर वो censor Board में चीज़ें आती हैं फॉर अप्रूवल के लिए, स्क्रीनिंग के लिए, क्या censor Board के जो बोर्ड मेंबर्स हैं, क्या उनमें इतनी क्षमता है कि वो अपनी ही बिरादरी के लोगों को मना कर सकें कि आपकी स्क्रिप्ट ठीक नहीं है, हम इस फ़िल्म को पास नहीं करेंगे, या इसमें जिस तरह से फिल्मांकन है वो समाज के लिए उचित नहीं है, हम उसको पास नहीं करेंगे। क्या किसी भी बोर्ड मेंबर में इतनी हिम्मत है कि वो अपनी बिरादरी के सामने खड़ा हो जाए? मुझे तो नहीं लगता, क्योंकि इसमें से सारे लोग एक्टर हैं, डायरेक्टर हैं, राइटर हैं, सबकी रोजी रोटी इन्हीं से चलती है। और आपको पता है कि जितनी भी पिक्चरें आजकल आ रही हैं वो किसी ना किसी बड़े प्रोड्यूसर की है, काफी पैसा लगा हुआ है। तो या तो इन लोगों को कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है इस उम्मीद में कि आने वाले दिनों में इस तरह के डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर से इनको भी काम मिलेगा, तो अभी हम उनकी अगर फिल्मों पे चीटा किसी करेंगे तो शायद आने वाले दिनों में हमारे बिजनेस पे, हमारे धंधे पे, हमारे कामकाज पे, हमारी आमदनी पे इसका प्रभाव पड़ सकता है। ये सीधा सीधा कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। दूसरा, या ये इंटेलेक्चुअली डम है, इनको ये बात समझ में नहीं आती कि जब इस तरह की फिल्में censor Board तो पास कर देगा, लेकिन जब ये फिल्में समाज में जाएँगी और जो समाज में उसके खिलाफ जो रोष व्यक्त किया जाएगा, अल्टीमेटली उसका प्रभाव पूरी फिल्म इंडस्ट्री की क्रेडिबिलिटी पे और गुडविल पे पड़ता है।
और यही हुआ कि शुरू में यही adipurush के निर्माता और निर्देशक, कलाकार और बाकी जो कंट्रीब्यूटर्स हैं जस्टिफाई करने में लगे हुए थे कि adipurush कितनी महत्वपूर्ण मूवी है और आज के संदर्भ में इसको बनाया गया। लेकिन जब जनता का रोष देखा तो अब इन्होंने खुद ही इस बात को माना कि हाँ, इसमें कुछ सुधार की जरूरत। क्या ये बातें censor Board को समझ में नहीं आ रही थी? क्या जो censor Board में सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स बैठे हैं, जो अपने आप को प्रतिभाशाली संगीतकार, अपने आप को प्रतिभाशाली डायरेक्टर, एक्टर, आर्टिस्ट, राइटर बोलते हैं, क्या उनको ये कॉमन सेंस समझ में नहीं आता है कि अगर आप किसी की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करोगे तो उसका इम्प्लीकेशन होगा, उसका रिटेलिएशन होगा। तो जब हम इस समय adipurush के निर्माताओं और निर्देशक को इसका दोष दे रहे हैं, तो censor Board अपनी जिम्मेवारी से कैसे भाग सकता है? क्या वो सिर्फ एक रबर स्टैंप है? अगर censor Board का काम सिर्फ रबर स्टैंप है तो आप किसी को भी बैठा दीजिए ना, फिर डिग्नेटरीज और सेलिब्रिटीज बैठाने की क्या जरूरत? फिर उसको भी भारत सरकार के आई एंड बी मिनिस्ट्री में एक डिपार्टमेंट बना दीजिए, फाइल आएगी, उस पर कोई बाबू साइन करेगा और आप जाइए पिक्चर रिलीज कर दीजिए। आफ्टर ऑल censor Board की जरूरत क्यों है? क्या ये बात censor Board के डायरेक्टर्स को नहीं पता? दूसरी बात, censor Board के डायरेक्टर्स का चुनाव कैसे होता है? क्या इसकी कोई पद्धति है? या जो भी मंत्री जी को पसंद आ जाएगा उसका नॉमिनेशन हो जाएगा, या जिसकी सिफारिश आ जाएगी उसका नॉमिनेशन हो जाएगा? और थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए, ताकि ज्योग्राफिकल डिस्पर्शन रहे, ऐसा ना लगे कि किसी खास प्रांत के, राज्य के, भाषा के लोगों को रखा गया है, तो एक पॉलिटिकल इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग भाषाओं के लोगों को वहां पे बैठा दिया जाता है। क्या censor Board का यही काम है? मुझे लगता है censor Board को पूरी तरह से बदलने की जरूरत है। पहली बात तो कोई भी आदमी censor Board में ऐसा नहीं होना चाहिए जिसका जीवन यापन उस इंडस्ट्री से चलता हो, फिल्म इंडस्ट्री से चलता हो, क्योंकि वो कभी भी सच बोलने से डरेगा। उसमें इतनी हिम्मत नहीं है कि वो अपने जो फाइनेंसर्स हैं या जिनके साथ उनकी रोजी रोटी का जुगाड़ होता है उसके खिलाफ वो कुछ बोल सके। तो सीरियसली वहां पे एक कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है जिसको हटाना चाहिए। इसके लिए पहला काम ये होना चाहिए कि समाज से जो लोग जिससे अपनी रोजी रोटी अर्न करते हैं वहां के लोगों को censor Board में नहीं आना चाहिए। उदाहरण के लिए आप फिल्म इंडस्ट्री के डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स, राइटर्स, एक्टर्स को बाहर रखिए। इससे आपकी 80% से ज्यादा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएँगी, क्योंकि ये लोग प्रॉब्लम बढ़ाने आते हैं, सॉल्व करने नहीं आते। भाई भतीजावाद वहां चलता है।
तो फिर censor Board में होगा कौन? क्या हम ये कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में इंटेलेक्चुअल लोगों की कमी है? क्या हम ये कह रहे हैं कि और ऐसे लोग नहीं हैं जो अपने कला के ऊपर समर्पित हैं, चाहे वो स्कूल ऑफ ड्रामास में हो या बाकी जगह आर्ट और लिटरेचर के लोग हों, समाजशास्त्र के लोग हों, जो समाज को समझते हों, लिटरेचर को समझते हों, आर्ट एंड कल्चर को समझते हों, technology को समझते हों, क्या ऐसे लोगों की कमी है इस देश में? तो सवाल उस बात का उठता है कि जब adipurush जैसी फिल्में बाजार में आ जाती हैं और जिससे समाज में एक गलत मैसेज जाता है, इस तरह की प्रथा को कैसे रोका जाए? इसलिए यह जरूरी है कि हमें censor Board या जितनी भी रेगुलेटरी बॉडीज हैं उनके कॉम्पोजिशन पे ध्यान रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर बाढ़ ही खेत को खाएगी तो फिर कौन बचाएगा? अगर censor Board ही स्वार्थी लोगों से भरा होगा, censor Board ही कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट से भरा होगा, censor Board में ही, मैं फाइनेंशियली करप्ट नहीं कह रहा हूं, अगर इंटेलेक्चुअली करप्ट लोग बैठे हैं या इनकॉम्पिटेंट लोग बैठे हैं जिनमें इंटीग्रिटी नहीं है, जिसमें सच को सच और गलत को गलत कहने की क्षमता नहीं है, ऐसे लोगों को रेगुलेटरी बॉडी में बैठाने की क्या जरूरत है? इससे समाज में आने वाले दिनों में और ज्यादा नफरत फैलेगी, इसमें और ज्यादा विद्वेष की भावनाएं फैलेंगी, एक आर्ट एंड कल्चर को बुरा नाम मिलेगा और in the name of freedom of expression झगड़े बढ़ेंगे। तो ये बहुत जरूरी है कि जो रेगुलेटर्स हैं, जो मंत्रालय है, जो पीएमओ है, संसद है, इसको इस बात पे ध्यान देना चाहिए, क्राइटेरिया बनना चाहिए कि कौन से लोग किस रेगुलेटरी बॉडी में नहीं जाएंगे। और हिंदुस्तान में एक सबसे बड़ा जो कोशिश रहती है, लॉबिंग रहती है, वो रेगुलेटरी बॉडीज में जाने की, खासकर उन लोगों की जिनका उस व्यापार से या उस काम धंधे से स्वार्थ है, ताकि कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के लोग अगर पावरफुल पोजीशन में होंगे तो इसका फायदा उनको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अभी और आने वाले दिनों में मिलता है। इसीलिए ये बहुत जरूरी है कि adipurush जैसी फिल्मों का जो अप्रूवल मिला, इसकी पूरी समीक्षा होनी चाहिए। हो सके तो सोशल सिविल सोसाइटी को, इंटेलेक्चुअल्स को एक कमेटी बना के बोर्ड मेंबर्स को बुला के पूछना चाहिए कि आपने ये पूरी फिल्म की अप्रूवल किस आधार पे दी, क्या सोच के दी, क्या मर्यादाओं का ध्यान रखा, क्या किसी ने ऑब्जेक्शन लगाए या नहीं लगाए, और अगर ऑब्जेक्शन लगाए तो किसने उसको ओवररूल किया, कौन लोग इन्वॉल्व थे इस पूरे करप्शन को प्रमोट करने में।
मैं बार बार करप्शन इस शब्द का इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि भारत में करप्शन की कोई परिभाषा नहीं है। और एक ही चीज़ कही जाती है करप्शन में अनलॉफुल गेन, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो पैसा ही हो। वो आपका कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है, किसी का एक्टिंग कैरियर भी हो सकता है, आपको गीत लिखने का कॉन्ट्रैक्ट भी मिल सकता है। आज मिले या दो साल बाद मिले, आपको डायलॉग लिखने का भी कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। इसीलिए कंफ्लिक्ट ऑफ़ इंटरेस्ट और अनलॉफुल गेन साथ साथ जाते हैं। जहाँ पे कंफ्लिक्ट ऑफ़ इंटरेस्ट होगा, वहाँ करप्शन की संभावनाएँ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। इसीलिए adipurush जैसी फ़िल्में जब आती हैं बाज़ार में तो हमें censor Board की कार्यशैली पे सवाल उठाने चाहिए। उनसे एक्सप्लेनेशन मांगना चाहिए कि किन परिस्थितियों में आपने adipurush को परमिट किया, क्या बातें थी और क्यों आपको ये जो समाज को जो चीज़ें ऑब्जेक्शनेबल लग रही हैं, वो censor Board को ऑब्जेक्शनेबल क्यों नहीं लगी? क्या उनकी इंटेलेक्चुअल कॉम्पिटेंसी समाज से इतनी कम है कि वो सच्चाई नहीं जान पा रहे? क्या censor Board के जो मेंबर्स हैं उनकी कैपेबिलिटीज इतनी कम है या इतने ज़्यादा उनके ऊपर प्रेशर्स थे कि उनको अप्रूव करना पड़ा? सच्चाई क्या है? क्या सोच थी Board मेंबर्स की जब उन्होंने adipurush जैसी फ़िल्म को अप्रूवल दी? मुझे लगता है जब तक हम इस तरह के रेगुलेटर्स को accountable नहीं बनाएँगे, सिर्फ़ प्रोड्यूसर और डायरेक्टर को बन, accountable बनाने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि उनका काम तो पैसा कमाना है। उनको इस बात से कोई मतलब नहीं है कि क्या चीज़ मॉरली राइट है, एथिकली राइट है या नहीं, उनको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन censor Board का काम तो यही है। तो जब censor Board, जब गेट कीपर ही करप्ट हो जाए तो चोरी कौन रोकेगा, गड़बड़ कौन रोकेगा? इसीलिए यह ज़रूरी है कि जितने भी Board मेंबर हैं censor Board के, हर Board मेंबर को अपनी तरफ़ से इंडिपेंडेंटली एक पब्लिक लेटर इशू करना चाहिए, किन कारणों से उनको क्या लगा कि adipurush जैसी फ़िल्मों को अप्रूवल देनी चाहिए। क्या वो भारतीय संस्कृति को नहीं जानते, भारतीय समाज को नहीं जानते, भारतीय परिस्थितियों को नहीं जानते? और हमेशा ऐसा क्यों होता है कि हर बार खिलवाड़ हिंदू धर्म के साथ होता है? बाकी धर्मों की फ़िल्में ऐसी स्थिति में क्यों नहीं आती? क्या हिंदू धर्म सिर्फ़ इस काम के लिए रह गया? क्या हिंदू मान्यताओं के साथ खिलवाड़ करना censor Board के लिए उचित है? कौन जिम्मेवार है इस तरह की घटनाओं के लिए? इस तरह की समाज में प्रदूषण, इंटेलेक्चुअल पॉल्यूशन फैलाने के लिए कौन जिम्मेदार है?
adipurush जैसी फ़िल्में समाज में प्रदूषण पैदा करती और censor Board उसके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है। क्या पीएमओ, क्या आईएनबी मिनिस्ट्री, parliament इन मुद्दों पर चिंता करेगी कि समाज में जिस तरह से पॉल्यूशन फैलाया जा रहा है और जिसके कारण फिर इंटॉलरेंस की बात होती है, जिसके कारण फिर मन मुटाव की बात होती है, असहिष्णुता की बात होती है, इन बातों को प्रमोट करने के लिए अगर censor Board अपना रोल प्ले करता है तो अकाउंटेबिलिटी censor Board की होनी चाहिए और ऐसी स्थिति में censor Board को बदलना जरूरी। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि censor Board में बैठे हुए लोग कितने सम्मानित हैं, कितने बड़े सेलिब्रिटी हैं। अगर वो अपने काम में फेल हुए हैं तो उनको वहाँ से हटाना जरूरी है या उनको खुद रिजाइन करके चले जाना चाहिए, क्योंकि समाज में उन्होंने अपनी मर्यादा को नहीं रखा है। स्वार्थ में या अज्ञानतावश या इनकॉम्पिटेंसी, किसी कारण से adipurush जैसी फ़िल्में बाजार में आई है। क्या censor Board अपनी जिम्मेदारी से भागेगा? आपका क्या कहना है दोस्तों? क्या censor Board को अकाउंटेबल नहीं बनाना चाहिए? अपने विचार आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। इस वीडियो को शेयर करिए, इस चैनल को SBSCRIBE करिए। फिर मिलते हैं एक और मुद्दे के साथ। तब तक वंदे मातरम।